नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन सर्मा, आप सभी का स्वागत करती हूँ, आपके अपने चानल सुमन अजूकेशन हर्ग में, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि एडिशनल डिस्काउंट गीवेग और सेल का लेचर आपको कैसे क्रियेट करना है, चैली प्रै तो मेक शूर मेरे चैनल को लाइक कर दीचिए, शेयर कर दीचिए और सब्स्राइब कर दीचिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियो में अप्रोड करूँगी, उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी अब अप मेरी कोई वीडियों में नहीं कर पाएंगे, तो चीलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, एडिशनल डिसकाउंट गिवन देखिये, सम् टाइम्स क्या होता है उपने पार्टी को डिसकाउंट देखेंगे, और अडिशनल डिसकाउंट भी देते है तो उसके यहां पर direct expenses चूज़ करना है otherwise आप indirect expenses भी चूज़ कर सकते हैं यह उस condition में आपको चूज़ करना है जब आप accessible value के बाद GST apply करेंगे और उसके बाद आप जब discount देंगे तब आपको indirect expenses चूज़ करना है यहां पर देखिए टाइफ अफ लेजर में आपको not applicable चूज़ करना है and percentage of calculation तो यहां पर देखिए percentage of calculation में हमें भी कुछ नहीं करना है rounding methods में आप normal rounding कर सकते हैं इसके बाद देखिए GST applicable तो यहां पर and press करके not applicable कर लिजिए and include in accessible value calculation for तो यहां पर GST चूज़ कर लिजिए appropriate for तो यहां पर दो options आपको मिलते हैं goods पर अगर आप दे रहे हैं discount तो goods चूज़ कर लिजिए service पर दे रहे हैं तो service चूज़ कर लिजिए and उसके बाद देखिए method of calculation दो मिलते हैं आपको options हैं quantity wise भी कर सकते हैं set and value wise भी कर सकते हैं अब देखिए हमने additional discount का आपको understand रहेगा जब भी आप लेजर देखेंगे तो यहां पर आपको क्या करना है additional discount given add the rate 1% flat discount आप देते हैं additional का under again आपको यहां पर direct expenses के रखना है क्योंकि maximum क्या किया जाता है कि accessible value के बाद डिसकाउंट दिया जाता है और इसके बाद टेक्स अपलाए होता है अब देखिए जो percentage वाला option आपको enable करना है यहीं पर रहते हुए आपको control enter प्रेस करना है second last वाला option देखिए use for calculation यस कर दीजिए and method to calculate use इसको आप value wise चूस कर दीजिए and type of leisure में देखिए not applicable आपको चूस करना है next percentage of calculation तो देखिए हां पर हम वरन परसेंट का लेजर कर रहे हैं तो वहीं यहां पर आपको फिल आउट करना है one percentage method of calculation हमें जो calculation करना है और टोटल सेल्स पर करना है इसलिए हम और टोटल सेल्स चूस करेंगे राउंडिंग मैं थरते हाप पर नॉर्मल राउंडिंग चूस करना है आपको राउंडिंग लिमिट वन कर लीजिए is GST applicable and प्रेस करना है and not applicable आपको यहाँ पर चूस कर लेना है और उसके बाद देखिए set alter GST detail इस option को आप नो रहने दीजे क्योंकि हमें यहाँ पे कोई text classifier नहीं करना है include in accessible value calculation for GST and उसके बाद देखिए appropriate to जिस पर आप discount दे रहे हैं goods पर दे रहे हैं services पर दे रहे हैं वो आप चूस कर लीजिए and उसके बाद देखिए method of calculation तो दो options अगेन आपको यहाँ पर मिलते हैं quantity का and value का quantity wise भी कर सकते हैं आप value wise भी कर सकते हैं description box को check out करना ना भूलिएगा वहाँ में tally and accounts related maximum videos के link provide कर दूंगी आप उन सारे वीडियो को watch कर सकते हैं आप चाहें तो मेरे चैनल को search भी कर सकते हैं मेरे चैनल का name है Sumer Education Hub आपको वहाँ playlist में मिल चाहेगी आप playlist भी watch कर सकते हैं playlist आपके लिए काफी helpful रहेगा तो definitely playlist को watch किजिएगा चैली and accounts related छोटे से छोटे और बड़े से बड़े हर topic को cover करने की मैंने अपने videos में कोशिश की है still कर रही हूं और in future में में करती रहूंगी बस आप से भी लोग का साथ और आप से भी लोग का support मुझे चाहिए I wish ये वीडियो आप से भी लोग के लिए helpful रही होगी अगर helpful रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजेगा चैनल को like कर दीजेगा share कर दीजेगा and subscribe कर दीजेगा thank you and keep watching my videos